हमारे चैनल में आपका स्वागत है, जहां हम हिंदू पौरानिक कताओं की सम्रिध और जीवंत कहानियों की व्याख्या करते हैं। आज के वीडियो में हम साहस, भक्ती और दैविय शक्ती की एक असाधारन कहानी का पता लगाते हैं। यह कहानी है कि कैसे शनिग्रह के अवतार शक्तिशाली शनिदेव भगवान हनुमान की अद्विती ये भक्ती और शक्ती से पराजित हुए। इस आकर्शक कहानी को जानने और इसके भीतर निहित गहरे अर्थों को जानने के लिए हमारे साथ बने रहें। शनिदेव के नाम से ही हर व्यक्ती डरने लगता है। शनिदेव की दशा एक बार शुरू हो जाए तो साधे-साथ साल बाद ही पीचा छोड़ती है। लेकिन हनुमान भक्तों को शनिदेव से डरने की तनिक भी ज़रूरत नहीं। शनी देव ने हनुमान जी को भी डराना चाहा, लेकिन उन्हें मुह की खानी पड़ी. आईए, जानेते हैं कैसे? महान पराक्रमी हनुमान जी अमर हैं. पवन पुत्र हनुमान जी रगुकुल के कुमारों के कहने से प्रति दिन अपनी आत्मकथा का कोई भाग सुनाया करते थ वह अपना सिर प्रायह जुकाये रखते हैं. जिस पर अपनी दृष्टी डालते हैं, वह अवश्य नश्ट हो जाता है. शनी देव हनुमान जी के बाहुबल और पराक्रम को नहीं जानते थे. हनुमान जी ने उन्हें लंका में दश ग्रीव के बंधन से मुक्त किया था. व हनुमान जी से विनय पूर्वक किन्तु करकश स्वर में बोले, हनुमान जी, मैं आपको सावधान करने आया हूँ. त्रेता की बात दूसरी थी, अब कलियुग प्रारंभ हो गया है. भगवान वासुदेव ने जिस क्षण अपनी अवतार लीला का समापन किया, उसी क्षण से पृत्वी पर कली का प्रभुत्व हो गया. यह कलियुग है. इस युग में आपका शरीर दुर्बल और मेरा बहुत बलिष्ठ हो गया है. अब आप पर मेरी साढ़े साती की दशा प्रभावी हो गई है. मैं आपके शरीर पर आ रहा हूँ. शनी देव को इस बात का तनिक भी ज्यान नहीं था कि रगुनात के चरणाशृतों पर काल का प्रभाव नहीं होता. करुणा निदान जिनके हृदय में एक क्षण को भी आ जाते हैं. काल की कला वहां सर्वथा निश्प्रभावी हो जाती है. प्रारब्ध के विधान वहां प्रभुत्वहीन हो जाते हैं सर्व समर्थ पर ब्रह्म के सेवकों का नियंत्रन संचालन पोशन प्रभु ही करते हैं. उनके सेवकों की ओर द्रिष्टी उठाने का साहस कोई सुरसुर करे तो स्वयम अनिश्ट भाजन होता है. शनी देव के अग्रज यमराज भी प्रभु के भक्त की ओर देखने का साहस नहीं कर पाते हनुमान जी ने शनी देव को समझाने का प्रेत्न किया आप कहीं और चले जाएं ग्रहों का प्रभाव प्रिथवी के मरणशील प्राणियों पर ही पड़ता है मुझे अपने आराध्य का स्मरण करने दें मेरे शरीर में श्री रगुनात जी के अतिरिक्त दूस किसी को स्थान नहीं मिल सकता लेकिन शनी देव को इससे संतोष नहीं मिला वह बोले मैं स्रिष्टी करता के विधान से विवश हूँ आप प्रिथवी पर रहते हैं अतह आप मेरे प्रभुत्व क्षेत्र से बाहर नहीं हैं पूरे साढ़े 22 वर्ष व्यतीत होने पर साढ़ साथ वर्ष के अंतर से धाई वर्ष के लिए मेरा प्रभाव प्राणी पर पड़ता है किन्तु यह गौन प्रभाव है आप पर मेरी साढ़े साथी आज इसी समय से प्रभावी हो रही हो मैं आपके शरीर पर आ रहा हूँ इसे आप टाल नहीं सकते फिर हनुमान जी कहते हैं जब आपको आना ही है तो आईए अच्छा होता कि आप मुझ वरिद्ध व्यक्ति को छोड़ी देते फिर शनिदेव कहते हैं कलियूग में प्रिथवी पर देवता या उपदेवता किसी को नहीं रहना चाहिए सब को अपना आवास सूक्ष्म लोकों में रखना चाहिए जो निकट aims होते हैं अतह मैं विरद्धों को कैसे चोड़ सकता हूं हनुमान जी पूछते हैं आप मेरे शरीर पर कहां बैठने आ रहे हैं शनिदेव गर्व से कहते हैं प्राणी के सिर पर सिर पर बैठता हूं मैं धाइवर्ष प्राणी के सिर पर रह कर उसकी बुध्धी विचलित बनाए रखता हूँ। मध्य के धाई वर्ष उसके उदर में स्थित रहकर उसके शरीर को अस्वस्थ बनाता हूँ। और अंतिम धाई वर्ष पैरों में रहकर उसे भटकाता हूँ। फिर शनी देव हनुमान जी के मस्तक पर आबैठे तो हनुमान जी के सिर पर हैं। वैसे मैं भी अपने स्वभाव से विवश हूँ। मेरे मस्तक पर खाज मिटाने की यही उपचार पद्धती है। और आप अपना कार्य करें और मैं अपना कार्य। ऐसा कहते ही हनुमान जी ने दूसरा परवत उठाकर सिर पर रख लिया। इस पर शनी देव कहते हैं आप इन्हें उतारिये। मैं संधी करने को तयार हूँ। इतना कहते ही हनुमान जी ने तीसरा परवत उठाकर सिर पर रख लिया। तो शनी देव चिला कर कहते हैं मैं अब आपके समीप नहीं आऊँगा। फिर भी हनुमान जी नहीं माने और चौथा परवत उठाकर सिर प मुझे उत्तर जाने का अवसर दें। कहानी में से एक के माध्यम से इस यात्रा पर हमारे साथ जुडने के लिए धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया, तो प्रेरित करने वाली और ज्यान वर्धक कहानियों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। हमें कमेंट में बताएं कि आप आगे कौन सी पौरानिक कथा सुनना चाहेंगे। झाल